Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारी Tubelight होती है उसके कनेक्शंस कैसे किए जाते हैं और उनमें कौन-कौन से इक्विपमेंट का यूज किया जाता है। दोस्तों आजकल नई वाली Tubelight भी चली है जिसे हम एलईडी Tubelight बोलते हैं। उसमें कोई भी इक्विपमेंट का यूज नहीं करते, उससे सिंपल हम एक रोड होती है जिसे हमने न्यूट्रल और फेस की सप्लाई देनी होती है और वो सिंपल रन करने लग पड़ती है। बट आज के वीडियो में हम फ्लोरोसेंट Tubelight के बारे में बात करेंगे जो कि हम पहले के टाइम पे यूज करते थे, इवन आज के टाइम पर भी उसका काफी यूज है। तो उसमें कौन-कौन से इक्विपमेंट का यूज किया जाता है और उसके कनेक्शन कैसे किए जाते हैं, आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें चाहिए एक Tubelight. तो जैसे कि आप देख सकते हो ये एक हमारे पास Tubelight रोड है जिसे हम flourscent tubelight भी बोलते हैं। आपने पहले ऐसे ही Tubelight का यूज किया होगा जिसके दोनों साइड पे टर्मिनल होते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों हमें एक चाहिए होती है ballast choke. तो जैसे कि आप देख सकते हो ये एक ballast choke है। दोस्तों इसका यूज Tubelight के कनेक्शंस में किया जाता है। इसके बाद Tubelight के कनेक्शंस में एक और इक्विपमेंट का यूज किया जाता है, उसे हम बोलते हैं Tubelight starter. ठीक है दोस्तों, अब जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारे पास एक Tubelight starter है, इसका यूज भी हमें Tubelight के कनेक्शंस के लिए करना होता है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इस Tubelight को ऑपरेट करने के लिए हमें एक स्विच की जरूरत पड़ती है जो कि हमारा एक वन वे स्विच होता है, सिंपल जो हम घरों में यूज करते हैं। अब दोस्तों हमारे पास सारे के सारे इक्विपमेंट आ चुके हैं जो कि हम Tubelight के कनेक्शंस के लिए यूज करेंगे। ठीक है, अब दोस्तों हमें पता है कि कोई भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता है उसे हमें रन करने के लिए न्यूट्रल और फेस की सप्लाई चाहिए होती है। तो यहां से हम न्यूट्रल और फेस की सप्लाई लेंगे। अब हम दोस्तों इसके कनेक्शंस करते हैं। तो दोस्तों आप ध्यान से देखना इसके कनेक्शंस कैसे किए जा रहे हैं। दोस्तों आप इसके कनेक्शंस अच्छे से देख लीजिए। इवन आपको इसके कनेक्शंस की सर्किट डायग्राम मेरी वेबसाइट पर भी मिल जाएगी, जिसका लिंक मैं पिन्ड कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो इस प्रकार से आप कभी भी इसके कनेक्शन डायग्राम की सर्किट डायग्राम देख सकते हो। तो दोस्तों अगर आपने ध्यान दिया हो यहाँ पर न्यूट्रल और फेस के कनेक्शंस हो चुके हैं और सभी के सभी जो इक्विपमेंट है वो भी कनेक्ट हो चुके हैं। तो इस प्रकार से Tubelight के कनेक्शंस किए जाते हैं, जिसमें हमने एक ballast choke का यूज किया और एक starter का यूज भी किया। तो आपको सिंपल जे वाली सर्किट डायग्राम ध्यान में रखनी है और इस प्रकार से Tubelight के कनेक्शंस करने होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी और आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लें। Thank you guys.